प्रिय छात्रों, पिछली वीडियो में हमने पढ़ा पृथ्वी की आंतरिक संरचना के बारे में, जो भी भूगोलवेत्ताओं द्वारा विभिन्न उनके मत दिए गए थे उनके बारे में हमने संक्षिप्त में जाना। आज की इस वीडियो में हम जो सबसे आधुनिक मत है उसके बारे में चर्चा करेंगे। ये जो आधुनिक मत है यह भूकंप विज्ञान के ऊपर आधारित जो प्रमाण है पृथ्वी की आंतरिक संरचना के बारे में उन्हें बताया गया है। भूकंप विज्ञान आप आगे आने वाले पाठ में पढ़ोगे, भूकंप को किस प्रकार से मापा जाता है भूकंप मापी यंत्र के द्वारा, और जब भी कहीं पर भूकंप की उत्पत्ति होती है तो उस भूकंप से तीन प्रकार की तरंगें लगातार निकलती हैं। उन तरंगों के अध्ययन के आधार पर पृथ्वी की आंतरिक संरचना का अंदाजा लगाया गया है। किसी ने भी पृथ्वी के केंद्र तक जाकर नहीं देखा है कि पृथ्वी का केंद्र किस प्रकार से है, तरल अवस्था में है, ठोस अवस्था में है या सेमी मोल्टन स्टेट में है, अर्धद्रवित अवस्था में है। ऐसा किसी को भी बिल्कुल परफेक्ट किसी के पास जानकारी नहीं है, केवल हम अनुमान ही लगा सकते हैं। लेकिन वैज्ञानिक प्रमाणों के आधार पर यदि हम अनुमान लगाते हैं तो उसकी सटीकता की संभावना सब सबसे अधिक होती है। बच्चों, जब भी कहीं पर भूकंप आते हैं तो भूकंप की जो गणना होती है या भूकंप का जो अंदाजा होता है, पता लगाया जाता है भूकंप मापी यंत्र की सहायता से। इस भूकंप मापी यंत्र के माध्यम से भूकंप से निकलने वाली सभी तरंगों का अध्ययन किया जाता है। उन तरंगों की गति और दिशा के बारे में अनुमान लगाया जाता है, पता लगाया जाता है। तो जब भी कोई भूकंप आता है उस भूकंप से तीन प्रकार की तरंगें निकलती हैं। प्राथमिक तरंगे अर्थात पी तरंगे, सेकेंडरी तरंगे अर्थात द्वितीयक तरंगे और एल तरंगे अथवा धरातलीय तरंगे। तो ये तीनों तरंगों की जो विशेषताएं हैं वो देखिए। पी तरंगों की विशेषता पी अथवा प्राथमिक, पी फॉर प्राइमरी अथवा प्राथमिक तरंगे। तो ये तरंगे ठोस पदार्थ में तीव्र गति से चलती हैं, लेकिन द्रव में इनकी गति घटने लगती है। चलेगी तो द्रव में भी और ठोस में भी, लेकिन ठोस पदार्थ में इसकी गति अधिक होती है और तरल पदार्थ में इसकी गति कम हो जाती है तथा वक्र होकर चलने लगती है। जो सीधा रास्ता है वो सीधे रास्ते से ना चलकर वक्राकार रास्ते से ये चलने लगती है। दूसरी जो तरंगे हैं एस अर्थात सेकेंडरी अथवा द्वितीयक तरंगे, ये तरंगे तिरछी चलने के कारण धरातल पर सर्वाधिक विनाशकारी होती हैं तथा केवल ठोस पदार्थ से होकर चलती हैं। द्रव पदार्थों में ये तरंगे अनुपस्थित होती हैं।
जैसे ही कोई द्रव परत आएगी, ये पर, ये तरंगे वहाँ पर गायब हो जाती है, लुप्त हो जाती है। और तीसरी तरंगे हैं एल तरंगे, एल अथवा धरातलीय तरंगे। ये तरंगे केवल ऊपरी धरातल तक सीमित रहती हैं तथा विनाशकारी होती हैं। तो इस प्रकार से इन तीनों तरंगों की विशेषताओं के आधार पर इन तीनों तरंगों का अध्ययन किया जाता है और उस अध्ययन के आधार पर भूगोलवेत्ताओं ने पृथ्वी को तीन परतों में विभाजित किया है। पहली परत जो भूगोलवेत्ताओं ने बताई वो है क्रस्ट, दूसरी मेंटल और तीसरी कोर। क्रस्ट अथवा भूपटल, मेंटल और तीसरी कोर अथवा क्रोड। तो ये तीन तरंगे भूगोलवेत्ताओं ने बताई हैं, क्रस्ट, मेंटल, कोर। पहली परत जो है क्रस्ट, इस क्रस्ट का देखिए, ये पृथ्वी की सबसे बाहरी परत है जो महाद्वीपों के नीचे 50 किलोमीटर तक तथा महासागर के नीचे 5 किलोमीटर तक मोटी है। इस परत की मोटाई 30 किलोमीटर तथा औसत घनत्व 2.7 से 2.9 ग्राम प्रति घन सेंटीमीटर तक है। यह परत केवल ठोस अवस्था में पाई जाती है तथा अधिकांश भाग तथा अधिकांश भूकंप इसी परत में आते हैं। इस परत में पी तरंगों की गति 6.5 किलोमीटर प्रति सेकंड तक पाई जाती है तथा इसमें सिलिका, एल्यूमिनियम, बलुई पत्थर आदि प्रधान रूप से पाए जाते हैं। तो ये देखिए, इस चित्र के माध्यम से आप देखिए जो सबसे ऊपरी परत है क्रस्ट, उसी का जो निचला भाग है उसे एस्थेनोस्फीयर का नाम दिया है। इसके बारे में हम जब भी प्लेट विवर्तनिक सिद्धांत में को पढ़ेंगे तब हम एस्थेनोस्फीयर के बारे में डिटेल में बताएँगे वहां पर। उसके बाद में आपकी मेंटल परत और फिर कोर। तो इस प्रकार से ये पृथ्वी की जो आंतरिक संरचना है उस आंतरिक संरचना का एक चित्र आपके सामने है। दूसरी जो परत है मेंटल परत, इस परत की गहराई 2900 किलोमीटर तक है। भूपटल खत्म होने के पश्चात प्रारंभ होती है और 2900 किलोमीटर पृथ्वी की गहराई तक ये मौजूद है। इस परत का औसत घनत्व 4.6 ग्राम प्रति घन सेंटीमीटर है तथा पृथ्वी के कुल द्रव्यमान का अड़सठ प्रतिशत और कुल आयतन का तिरासी प्रतिशत इसी परत में समाहित है। इस परत में पी तरंगों की गति 8.1 किलोमीटर प्रति सेकंड तक पाई जाती है।
जो मेंटल परत है, उस मेंटल परत को तीन भागों में बांटा गया है। किन्हीं किन्हीं किताबों में दो भाग भी बता रखे हैं। तो मेंटल परत की जो तीन भाग हैं, वो तीन भाग आपका पहला है 30 किलोमीटर से 200 किलोमीटर तक का, दूसरा भाग 200 किलोमीटर से 700 किलोमीटर तक और तीसरा भाग 700 से 2900 किलोमीटर तक। तो जो ऊपरी भाग है मेंटल परत का, जिसकी गहराई लगभग 100 से 200 किलोमीटर तक है, जिसे आप चित्र में देख सकते हो, एस्थेनोस्फीयर का जो नाम दिया गया है, ये एस्थेनोस्फीयर को निम्न गति का मंडल भी कहा जाता है। निम्न गति का मंडल इसे इसलिए कहते हैं क्योंकि ये अर्ध द्रवित अवस्था में पाया जाता है और अर्ध द्रवित अवस्था में मिलने के कारण यहाँ पर भूकंपीय तरंगें कम गति के कारण चलती हैं, इसलिए इस परत को निम्न गति का मंडल के नाम से भी जाना जाता है। मेंटल मुख्य रूप से बेसाल्ट तथा गैब्रो चट्टानों से निर्मित है। तीसरी जो परत है वो है आपकी कोर, सबसे जो अंदरूनी परत है पृथ्वी की। इस परत का विस्तार 2900 किलोमीटर से पृथ्वी के केंद्र तक केंद्र तक है। 2900 किलोमीटर पर इस परत का जो घनत्व है वो है लगभग 5.5 ग्राम प्रति घन सेंटीमीटर। उसके पश्चात इस परत का घनत्व 10 ग्राम प्रति घन सेंटीमीटर तक पहुँच जाता है पृथ्वी के केंद्र पर। यहाँ पी तरंगों की जो गति है वो बहुत तीव्र है, लगभग 13.6 किलोमीटर प्रति सेकंड तक है। इस परत में, कोर परत में पृथ्वी के कुल द्रव्यमान का 32 प्रतिशत तथा आयतन का 16 प्रतिशत तक समाहित है। बाहरी कोर में एस तरंगे प्रवेश नहीं कर पाती। कोर को दो भागों में विभाजित कर दिया, बाहरी कोर, आंतरिक कोर। तो जो बाहरी कोर है उस बाहरी कोर में एस तरंगे प्रवेश नहीं कर पाती, जो यह प्रदर्शित करती हैं कि बाहरी कोर तरल अवस्था में मौजूद है, जबकि आंतरिक कोर ठोस अवस्था में है, इसलिए यहाँ पर एस तरंगे पाई जाती हैं। तो इस प्रकार से इन भूकंपीय तरंगों के अध्ययन के आधार पर पृथ्वी को तीन परतों में विभाजित किया है, क्रस्ट, मेंटल और कोर। तो जो सबसे ऊपरी परत है वो हो गई आपकी क्रस्ट, उसके पश्चात मेंटल और सबसे केंद्र में जो पृथ्वी के है, वो है कोर। क्रस्ट और मेंटल के बीच में जो अर्धद्रवित अवस्था में जो परत पाई जाती है, उस परत का नाम है एस्थेनोस्फीयर। और इसी एस्थेनोस्फीयर के ऊपर आपकी प्लेट विवर्तन सिद्धांत में आप पढ़ोगे कि इस एस्थेनोस्फीयर के ऊपर लगातार प्लेटों का विस्थापन होता रहता है। तो पृथ्वी की आंतरिक संरचना में आज इतना ही। आगे की वीडियो में हम पढ़ेंगे प्लेट विवर्तन सिद्धांत के बारे में। आप देखते रहिए आगे की वीडियो, घर पर रहिए, सुरक्षित रहिए। धन्यवाद।